नमस्कार, भारत होम्योपैथी की इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में थायराइड के शुरुआती लक्षण के बारे में बात करेंगे। कुछ लोग थायराइड को silent killer भी मानते हैं क्योंकि इसके लक्षण हमें बहुत देर से पता चलते हैं। आजकल के बिजी lifestyle और खान-पान के चलते थायराइड पेशेंट की संख्या काफ़ी बढ़ गई है और अगर इस बीमारी का इलाज सही समय पर नहीं किया गया तो ये विकराल रूप ले लेती है और इसकी वजह से बाकी परेशानियां और बीमारियों का खतरा आप पर मंडराने लगता है। आज के टाइम में बीमारी और परेशानी आपकी एज देखकर नहीं आती, उसका असली रीज़न होता है आपका lifestyle और आपका खान-पान। हम अपनी लाइफ में इतने बिजी हो गए हैं कि हमारे पास खुद के लिए ही टाइम नहीं है, जिसकी वजह से हम कई बीमारियों की चपेट में आ जाते हैं। चलिए आज हम बताएंगे आपको ऐसी बातें जिनको सुनकर आप अपने थायराइड के शुरुआती लक्षण को पहचान सकते हैं और इस बीमारी की जल्द से जल्द रोकथाम कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले वीडियो में बताया था कि महिलाएं इस बीमारी की ज़्यादा शिकार होती हैं, तो चलिए अब हम थायराइड के लक्षण पे गौर करते हैं। थायराइड कोई उम्र देखकर नहीं होता है, ये किसी भी उम्र के लोगों को हो सकता है और बच्चों को भी ये बीमारी हो जाती है, जिसकी वजह से उनकी हाइट रुक जाती है और उनकी बॉडी फैलने लगती है। थायराइड में आपको खाने का स्वाद अलग लगने लगता है और गले में स्वेलिंग आ जाती है जो थायराइड को इंडिकेट करता है। और थायराइड की वजह से आपको कंटिन्यूसली डाइजेशन प्रॉब्लम्स भी होने लगती है। थायराइड की वजह से आपको थकान भी ज़्यादा होने लगती है और नींद भी ज़्यादा आने लगती है और यहाँ तक कि आपको थोड़ी बहुत फिजिकल एक्टिविटीज़ करने के बाद भी थकान फील होने लगती है। और इसमें नखूनों में भी चेंजेस आने लगते हैं, वो रूखे हो जाते हैं, पतले हो जाते हैं और उसमें वाइट लाइनिंग्स दिखने लग जाती हैं और वो जल्दी भी टूटने लगते हैं। और इस रोग से पीड़ित कई महिलाओं में आंखों से जुड़ी प्रॉब्लम्स भी होने लगती हैं, जैसे आंखों का लाल होना, आंखों में खुजली होना और आंखों में सूजन आना। और इसमें देखा गया है कि महिलाओं की आवाज़ में भी चेंजेस होने लगते हैं, उनकी पहले से वॉइस हार्श हो जाती है और भारी हो जाती है। थायराइड की प्रॉब्लम होने पर डिप्रेशन आप पर हावी होने लगता है और किसी भी काम में मन नहीं लगता और आपके सोचने समझने की क्षमता भी कमज़ोर हो जाती है। थायराइड में इर्रेगुलर पीरियड्स होने लगते हैं, पहले के अकॉर्डिंग वो कम या ज़्यादा होने लगते हैं। और इसके अलावा देखा गया है कि महिलाओं में एक महीने में दो बार पीरियड्स भी हो जाते हैं। यदि आपको भी ये प्रॉब्लम है तो अपने डॉक्टर को दिखाएं और जल्द ही इसका इलाज करवाएं। आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और इसको अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। और बाकी की जानकारी के लिए भारत होम्योपैथी से जुड़े रहिए। धन्यवाद।